नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं बात करूँगा दिग्गज एक गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी के बारे में। तो gas manufacturing and distribution company है MGL, तो महानगर गैस लिमिटेड, जिसके ऊपर मैं बहुत सारे वीडियोस बना के दिया और बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट किया, सर इस कंपनी का रिजल्ट आने के बाद एक वीडियो जरूर बना के देंगे और मतलब दीजिएगा, और इस कंपनी के फ्यूचर में क्या होने वाला है उसके बारे में भी बात करेंगे। तो क्योंकि इस कंपनी ने मतलब कुछ दिनों से, कुछ महीने में बहुत ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिला, थर्टी परसेंट से भी ज़्यादा गिरावट देखने को मिला। तो क्या अभी इस कंपनी का लेवल कौन सा रहेगा, जिस सपोर्ट लेवल कौन सा रहेगा, जिसको टच करके रीबैक कर सकते हैं और जिसको टच करने के मतलब ब्रेक करने के बाद और भी गिरावट हो सकते हैं। तो मैं टेक्निकल चार्ट पैटर्न के बारे में बात करूँगा, साथ ही साथ कंपनी का फंडामेंटल, फाइनेंशियल और कुछ कंपनी का क्वार्टर फोर का रिजल्ट और साथ ही साथ कंपनी ने क्या गुड न्यूज़ अनाउंसमेंट किया है उसके बारे में भी बात करूँगा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और मैं कोशिश करूँगा जितने से जितने ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको दे पाऊँ उसी के लिए। तो मेरे साथ जुड़े रहने से रहने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद और जितने सारे दोस्त मुझे मतलब इतना प्यार दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और अभी तक अपने डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया तो उसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा और आप इंटरडे ट्रेडिंग करते हैं तो उसका लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा, जाकर एक बार फटाफट चेकआउट कर लीजिएगा। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो देखिए मैं पहले वेबसाइट के ऊपर आ चुका हूँ। देखिए वेबसाइट हमेशा बताता रहता है कि कंपनी कौन सा फील्ड में काम कर रहा है। देखिए आप नाम सुनकर ही आपको पता लग चुके हैं कंपनी गैस मतलब नेचुरल गैस के ऊपर बिजनेस करते हैं, नेचुरल गैस डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं। तो महानगर गैस लिमिटेड जो है देखा जाए तो ये at a type of government company है। तो मैं गवर्नमेंट क्यों बोल रहा हूँ, आप कहेंगे सर मैं तो इतना दिन से यही जानता था कि MGL एक मतलब एक प्राइवेट कंपनी है, तो गवर्नमेंट कंपनी आप क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि देखिए इसका जो ओनर है, इसका जो प्रोमोटर है, वो किसके पास ज़्यादा हिस्सेदारी है? गेल के पास, जी ए I L. तो गेल के पास ज़्यादातर हिस्सेदारी है। और गेल किस गोल गेल का मेन भी कंपनी कौन, सॉरी गेल का जो प्रोमोटर कौन है? गवर्नमेंट है। तो आ, आप, आप इस कंपनी को एक साइड से देखें तो कंपनी एक गवर्नमेंट कंपनी ही है। तो फिर भी देखिए प्राइवेट के हिसाब से काम कर रहे हैं अभी। तो कंपनी के आज के दिन इस कंपनी के बारे में कुछ डेटा अपडेट मतलब यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो चलो एक एक करके पूरा डिटेल्स आपको दिखा देता हूँ, तो सारे के सारे जानकारी आपको यहाँ से मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको कंपनी का वेबसाइट इसीलिए दिखा रहा था कि कंपनी के बिजनेस मॉडल कौन सा है। तो कंपनी का business model totally gas distribution के ऊपर है, साथ ही साथ कंपनी का बिजनेस मॉडल गैस मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर भी है। तो आप यहाँ पे देखेंगे तो कंपनी क्या है, महानगर गैस लिमिटेड। यहाँ पे देखिए engaged in the business of city gas distribution, मतलब सीजीडी के ऊपर भी काम करते हैं। यहाँ पे कंपनी का टोटल जो काम है वो यहाँ पे देखिए supplying natural gas in the city of Mumbai. तो मुंबई बेसिस कंपनी है, तो एक महाराष्ट्रियन कंपनी है और स्टेट ऑफ महाराष्ट्र के ही कंपनी है।
तो कंपनी के बाकी डिटेल्स देखेंगे तो कंपनी कौन सा कौन सा गैस मतलब गैस के ऊपर काम कर रहा है, जैसे पीएनजी सेगमेंट। तो पीएनजी सेगमेंट से टोटल आप देखिए it has wide network 5.9 thousand मतलब के के एम एस तो किलोमीटर्स मतलब यहाँ पे जो कार्बन है, कार्बन स्टील एंड यहाँ पे देखिए जो पॉलीथी पॉलीथिलाइन जो पाइपलाइंस है उसके ऊपर कंपनी यहाँ पे एक्चुअली पीएनजी सेगमेंट के ऊपर काम कर रहा है। तो साथ ही साथ आप देखेंगे तो सीएनजी के ऊपर भी काम कर रहा है। सीएनजी का टोटल 1600 प्लस इसका मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स है, मतलब मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। तो कंपनी के देखिए जियोग्राफिकली एरियाज जो है, तो कंपनी जियोग्राफिकली एरियाज में देखा जाए तो ज़्यादातर कंपनी मुंबई बेसिस में ही काम करते हैं। और कंपनी का बाकी जो पैरामीटर है आप यहाँ पे एक एक करके जाकर चेकआउट कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे कंपनी के रिजल्ट के ऊपर मैं बात करूँ तो कंपनी का जो रिजल्ट है, चलो वो सबसे पहले आपको दिखा दूँ, तो उसके बाद एक एक करके और भी इंफॉर्मेशन आपको दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे जो फिगर है वो करोड़ों में दिया गया है, तो कंपनी कोई छोटा मोटा नहीं है। तो कंपनी देखिए आप देखेंगे तो कंपनी का टोटल इनकम जो है, टोटल इनकम के बारे में बात करूँ तो आप कंपनी का नाम आप देख सकते हैं महानगर गैस लिमिटेड है, मतलब MGL है। तो टोटल इनकम के बारे में बात करूँ तो कंपनी का जो इनकम हुआ वो one lakh sorry one thousand two hundred ten crore का, जो पहले कितना था वन लाख सॉरी माफी चाहता हूँ one thousand one hundred forty four crore का, और पिछले साल में था एट हंड्रेड करोड़ का। इसका मतलब ईयर ऑफ ईयर बेसिस और quarter of quarter basis company का इनकम को ग्रोथ हुआ है। अभी देखना है कंपनी के एक्सपेंस कितना हुआ। तो टोटल एक्सपेंस के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे आप सॉरी टोटल एक्सपेंस के बारे में बात करूँ तो आप देखेंगे 1029 करोड़, जो पहले था 1069 करोड़, पिछले साल में था 514 करोड़। इसका मतलब पिछले सालों में कंपनी ने बहुत कम एक्सपेंस किया था, तो इसीलिए कंपनी को ज़्यादा फायदा मिला। और इस बार कंपनी ने इनकम अच्छा किया मगर एक्सपेंस भी उसी तरीके से कर चुके हैं। तो यहाँ पे देख लेते हैं कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन कितना बचा। तो देखिए टैक्सेस जो है, टैक्सेस भी कंपनी को पे करना पड़ा। 48 करोड़ का टैक्सेस है पिछले क्वार्टर में, 18 करोड़ का टैक्सेस था पिछले साल में, 73,000 करोड़ का सॉरी 73 करोड़ का टैक्सेस था। तो profit after taxes for the period, तो कंपनी ने किस तरीके से प्रॉफिट किया वो देख लेते हैं। यही हालत थोड़ा सा चेंजिंग हो गया। कैसे? देखिए 131 करोड़ का प्रॉफिट किया, जो पहले 56 करोड़ का था। तो चलो पिछले साल का क्वार्टर की तुलना से तो कंपनी का प्रॉफिट डबल से भी ज़्यादा हो गया, मगर पिछले सालों में इनकम कम होने के नाते भी कंपनी ने 200 करोड़ का प्रॉफिट किया। कितना बढ़िया बात होना। तो इसका मेन कारण है कंपनी ने 800 करोड़ का प्रॉफिट तो इनकम तो किया हो किया था, कम तो इनकम किया था इस इस सालों के तुलना से, मगर कंपनी का जो एक्सपेंस है वो बहुत बहुत कम था, तो इसीलिए कंपनी ने का प्रॉफिट मार्जिन यहाँ पे ज़्यादा देखने को मिला।
अभी देखना है कंपनी का अर्निंग पर शेयर कितना है, तो दस रुपये के फेस वैल्यू के हिसाब से तेरह रुपये का अर्निंग हो रहा है। पाँच रुपये के सॉरी पिछले क्वार्टर में पाँच रुपये का अर्निंग था, पिछले साल में इक्कीस रुपीज़ का अर्निंग था। तो अर्निंग का शेयर में कंपनी का ग्रोथ पिछले क्वार्टर की तुलना से अच्छा हुआ, मगर पिछले सालों के फिगर में फिफ्टी परसेंट कम है। तो अभी क्या इस कंपनी के ऊपर कंटिन्यू करना चाहिए, तो चलो उसके ऊपर भी बात कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी का डिटेल्स के बारे में बात करूँ तो कंपनी बहुत छोटा कंपनी है, एक मिड कैप टाइप कंपनी है। सात हजार करोड़ का इसका मार्केट कैप है और कंपनी का पी रेशियो एकदम रीजनेबल प्राइस है इंडस्ट्रीज पी रेशियो के हिसाब से। कंपनी का return of equity, return of capital employed ठीक ठाक लेवल में है। कंपनी का एनुअली इनकम करीबन करीबन 600 करोड़ है। कंपनी का डेप्ट जो है वो 100 करोड़ है। इसका मतलब आप इस कंपनी को डेप्ट फ्री बोल सकते हैं। और एक चीज, कंपनी के हाथ में जो कैश है वो फ्री कैश जो है वो टोटली 466 करोड़ है। मतलब कंपनी का इनकम भी अच्छा हो रहा है, साथ ही साथ कंपनी के हाथ में कैश भी अच्छा आ रहा है, साथ ही साथ कंपनी का डेप्ट भी कम हो रहा है। तो एक पॉजिटिव साइन यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो कंपनी जबरदस्त डिविडेंड भी दे रहा है, 3.08% का टोटल डिविडेंड कंपनी दे रहा है। तो अर्निंग पर शेयर मतलब ईपीएस के बारे में बात करें तो 60.4, 60.4, अ, रुपीस का टोटल अर्निंग कर रहा है। कोई खराबी नहीं है, अच्छा खासा अर्निंग हो रहा है। कंपनी का इन्वेंटरी जो डे है, कंपनी करीबन पाँच दिनों के अंदर अंदर कंपनी प्रोडक्शन कर रहा है, बहुत तेजी से काम कर रहा है। मगर कंपनी का हाथ में पैसा आ रहा है करीबन 19 डेज में, तो ये थोड़ा सा वीक पॉइंट है। फिर भी चलो कोई बात नहीं, 90 डेज में पैसा आ रहा है। तो वर्किंग कैपिटल डे है वो 5.47 है, तो वर्किंग कैपिटल डेज बहुत कम है। और कंपनी का कंपेयर करूँ, कंपनी का जो जितने सारे कंपटीटर है उसके हिसाब से गैस डिस्ट्रीब्यूशन जितने सारे कंपनीज है उसमें देखा जाए तो कंपनी सिक्स नंबर पोजीशन में है उसका मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से। और एक चीज कंपनी के क्वार्टर बेसिस के बात करूँ तो कंपनी ने देखिए कभी भी लॉस नहीं किया, लॉकडाउन के पीरियड में भी कंपनी प्रॉफिट किया, 45 करोड़ का प्रॉफिट किया था और इस बार भी कंपनी प्रॉफिट किया और 132 करोड़ का। तो चलो अच्छी बात है, कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन अभी भी कंटिन्यू पॉजिटिव में है। Profit year of year basis देखेंगे तो कंपनी का profit margin year of year basis भी अच्छा खासा ग्रोथ कर रहा है। और आप देखेंगे तो कंपनी का प्रॉफिट, कंपनी का अर्निंग जो है वो यहाँ पे अच्छा खासा ग्रोथ हो रहा है। और एक चीज जरूर कहूँगा, आप इस कंपनी के ऊपर मतलब जो एक्सपेक्ट कर रहा था, इतना अच्छा रिजल्ट होने के बाद जो एक्सपेक्टेशन हर किसी को होना चाहिए वो है प्रॉफिट परसेंटेज। तो किस तरीके से परसेंटेज आपको रिटर्न के हिसाब से मिला है, तो अभी तक देखा जाए तो कंपनी आपको लॉसेस ही दिया है, कोई भी प्रॉफिट नहीं दिया। तो रिटर्न ऑफ इक्विटी अच्छा खासा होने के नाते, सेल्स भी अच्छा खासा होने के नाते, प्रॉफिट भी मोटा-मोटी ठीक-ठाक होने के नाते आपको रिटर्न अभी तक नेगेटिव में दिया।
तो मैं ज़रूर कहूँगा कंपनी में बहुत सारा पॉजिटिविटी है, मगर एक चीज़ मुझे सबसे ज़्यादा नेगेटिविटी लगता है, वो है कंपनी महाराष्ट्र में ही बिजनेस कर रहा है। कंपनी बाहर की स्टेट से बाहर अलग जगह पे बिजनेस को ग्रोथ कराना चाहिए, तभी बिजनेस को मतलब बिजनेस फैलेगा और भी कंपनी का बिजनेस बड़ा होगा। तो धीरे-धीरे कंपनी उसका भी कोशिश कर रहा है। तो चलो फ्यूचर में देखा जाएगा कंपनी कितना ग्रोथ करता है। तो देखिए कंपनी जो प्रोमोटर है, एफ I S है, डी I S है, हर किसी का पसंदीदा स्टॉक है, क्योंकि हर किसी ने इस कंपनी के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा माल उठा कर रखा। गवर्नमेंट के पास भी इस कंपनी की हिस्सेदारी है। तो ओवरऑल बात करूँ, कंपनी का हर पैरामीटर आपको पॉजिटिव दिखेगा, मगर रिटर्न के, अ, मतलब दायरे में देखा जाए तो कंपनी आपको नेगेटिव रिटर्न दे रहा है। और एक्स्ट्रा बेनिफिट के हिसाब से कंपनी आपको जो दे रहा है वो भी आपको देखना चाहिए। तो एक्स्ट्रा बेनिफिट के हिसाब से कंपनी आपको देखिए सिर्फ डिविडेंड ही दिया है। तो इस कंपनी के चार्ट पैटर्न के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे मैं एक ट्रेंड लाइन आपको पहले भी ड्रॉ करके रखा था। यहाँ पे देखिए एक सपोर्ट जोन है, यहाँ पे भी एक सपोर्ट जोन है, वो अराउंड, अ, सिक्स हंड्रेड, अ, सिक्सटी के, सिक्स हंड्रेड, चलो six hundred eighty, six hundred eighty level में इसका एक सपोर्ट जोन है। तो इस लेवल को अगर ब्रेक करते हैं तो एक और भी शार्प फॉल देखने को मिलेगा करीबन 480 तक, और भी 200 पॉइंट गिर सकता है। देखिए ये मेरा एनालिसिस है, मैं ये नहीं कहूँगा कि आप इसको फॉलो करके काम करिए, आप खुद एनालिसिस करिए, उसके बाद निवेश करने के लिए सोचिए। मैं जरूर कहूँगा कंपनी में कुछ खराबी नहीं है, हाँ बहुत रिस्की गेम खेलना पड़ेगा आपको, क्योंकि कंपनी एक मिड कैप टाइप कंपनी है, मात्र 7000 करोड़ का मार्केट कैप है। तो आप रिस्की गेम खेलना चाहते हैं तो आपके लिए इस कंपनी ठीक है। अगर आप रिस्की गेम नहीं खेलना चाहते हैं तो आपके लिए और भी बहुत अच्छा खासा गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है, उसके ऊपर जाकर स्टडी कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ सारे जानकारी आपको मिल चुका है। मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।